Hi everyone, welcome to One Line. मेरा नाम है नूर। गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Bank Of Maharashtra में Fixed Deposit कीजिएगा, आपके Fixed Deposit में आपको कितना Interest Rates प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ एक एग्जाम्पल के तहत मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप Bank Of Maharashtra के Fixed Deposit में एक लाख रुपया जमा करके रखिएगा, आपको मंथली या ईयरली बेसिस में टोटल कितना इंटरेस्ट अमाउंट मिल जाएगा। गाइज, जैसा कि राइट now आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे क्लियर तरीके से एक चार्ट मेंशन किया गया है जिसमें आपको इंटरेस्ट परसेंटेज दिखने को मिल रहा है। गाइज, मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे जो भी टाइम फ्रेम आप सिलेक्ट कीजिएगा, एक से लेके शुरू करके दस साल तक, आपको इंटरेस्ट परसेंटेज सेम ही मिलेंगे, that is four point nine zero percentage. तो कॉमन इंटरेस्ट रेट है four point nine zero percentage, easy to understand, बहुत ही ईजिली आप समझ सकते हैं। इसके बाद ही बाद आप देखिए यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि zero point five zero percentage extra interest rate provide किया जाता है सीनियर सिटीजन के लिए। डिपॉजिट पीरियड के रिगार्डिंग ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि एक से लेकर शुरू करके दस साल तक आप यहाँ पे Fixed Deposit कर सकते हैं। मिनिमम डिपॉजिट अमाउंट की अगर बात किया जाए तो यहाँ पे आप एक हज़ार रुपया मिनिमम डिपॉजिट कर सकते हैं। मैक्सिमम डिपॉजिट का कोई भी लिमिट नहीं है। इंटरेस्ट पेमेंट की अगर बात किया जाए तो आप देख सकते हैं मंथली या क्वार्टरली बेसिस में आप इंटरेस्ट ले सकते हैं। आप अगर चाहें तो आप यहाँ पे लोन अगेंस्ट FD भी ले सकते हैं। नॉमिनेशन फैसिलिटी भी अवेलेबल है, प्रीमैच्योर क्लोजर फैसिलिटी भी यहाँ पे अवेलेबल है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप एक लाख रुपया जमा करते हैं Fixed Deposit में, और जैसा आपने ऑलरेडी देखा कि एक साल का जो इंटरेस्ट रेट है वो four point nine zero percentage per annum है, उसके अकॉर्डिंगली अगर कैलकुलेट करके देखा जाए तो मंथली जो इंटरेस्ट अमाउंट होगा वो होगा चार सौ आठ रुपया। और अगर आप साल भर में इंटरेस्ट अमाउंट लेना चाहते हैं तो अमाउंट हो जाएगा four thousand nine hundred and ninety one rupees. और अगर आप एक साल का इंटरेस्ट अमाउंट को देखिएगा तो देखना कि आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट अमाउंट में बढ़ोतरी दिखता है। ये इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे कंपाउंडेड क्वार्टरली बेसिस में आपको इंटरेस्ट प्रोवाइड किया जाता है और वही इंटरेस्ट अमाउंट के ऊपर फिर से आपको इंटरेस्ट मिलता है। तो इसी तरीके से पूरा साल भर में थोड़ा सा आपको अमाउंट एक्स्ट्रा मिल जाता है। Guys, I am sure that you liked this video. Please subscribe this channel for more updates. Thank you so much.